पराशर ऋषि ने बताया। भक्तों, श्रीमद् भागवत की परंपरा के ऊपर यदि चर्चा की जाए तो भागवत की तीन परंपरा है। एक परंपरा नीचे से शुरू हुई, एक आकाश से और एक पृथ्वी से। नीचे से जो परंपरा शुरू हुई, सर्वप्रथम भगवान संकर्षण ने यह भागवत सनत कुमार को सुनाया। सनत कुमार ने यह भागवत सांख्ययान मुनि को सुनाया। सांख्ययान मुनि ने यह भागवत देवताओं के गुरु बृहस्पति और पराशर ऋषि को प्रदान किया। और पुलत्स्य ऋषि के कहने पर पराशर ऋषि ने मैत्रेय मुनि को प्रदान किया और मैत्रेय मुनि ने यही भागवत विदुर जी को प्रदान किया। भागवत की दूसरी परंपरा जो ऊपर से है, तो यही भागवत का ज्ञान भगवान श्री कृष्ण ने स्कंद पुराण के अनुसार कृष्ण ने यही भागवत का ज्ञान ब्रह्मा, विष्णु और महेश को प्रदान किया। और इस पृथ्वी की परंपरा यदि देखी जाए तो यह भागवत भगवान नारायण ने ब्रह्मा जी को सुनाया, ब्रह्मा ने नारद जी को दिया। यही भागवत का ज्ञान नारद जी ने वेदव्यास मुनि को प्रदान किया, वेदव्यास मुनि ने शुकदेव जी को प्रदान किया, शुकदेव जी ने परीक्षित महाराज तथा सूत गोस्वामी को प्रदान किया और सूत गोस्वामी ने नैमिषारण्य के शौनक आदि अठासी हजार ऋषि मुनियों को प्रदान किया। इस प्रकार भागवत के वक्ता की परंपरा गिनाई गई है। अब थोड़ी सी भागवत के श्रोता की परंपरा जान लेते हैं। वक्ताओं को तो हम बहुत चेक करते हैं कि कैसा बोलते हैं, सिद्धांत कैसे हैं, उपदेश कैसे हैं, वाणी कैसी है, गाते कैसे हैं, दिखने में कैसे हैं। वक्ता के लिए तो बहुत देखते हैं, थोड़ा हम श्रोताओं के लिए देख लेते हैं। वैसे तो भागवत के श्रोताओं के बारे में भागवत के अंत में बताया गया है, लेकिन मैं थोड़ा प्रारंभ में बता रहा हूँ क्योंकि इस कथा समाप्त हो जाने के बाद ये चीज़ काम की नहीं है, है? इसलिए हम सोचे कि कथा के पहले ही यदि ये सुन लिया जाए तो थोड़ा श्रोतागण सतर्क रह सकते हैं। भागवत के श्रोता भी अनेक प्रकार के हैं। श्रोता के बहुत प्रकार, मूल रूप से देखा जाए तो भागवत के श्रोताओं को तीन कोटि में बांटा जा सकता है। एक को कहते हैं श्रोता, दूसरे को कहते हैं शरीयोता और तीसरे को कहते हैं सोता। हम किस प्रकार के हैं थोड़ा चेक कर लेना चाहिए। पहले हम वास्तविक श्रोता के बारे में जान लेते हैं। भागवत सुनने वाले जो वास्तविक श्रोता होते हैं वे वास्तविक श्रोता चार प्रकार के होते हैं: चातक, हंस, शुक और मीन।
चारों प्रकार के श्रोता अच्छे हैं और हमें इन चार में से एक बनना है। जैसे चातक, चातक पक्षी स्वाति नक्षत्र में गिरने वाले बादल से गिरे हुए बूंद को डायरेक्ट अपने मुख में ग्रहण करता है और इस बूंद के अलावा किसी भी जल को ग्रहण नहीं करता है। वह तड़प तड़प कर अपने देह को त्याग देगा, परंतु जल तो ये वही ग्रहण करेगा। वैसे कुछ श्रोता होते हैं कि बस कृष्ण कथा ही सुनेंगे और कुछ नहीं सुनेंगे। संसार के आजकल के श्रोता तो मनोरंजन सुनना चाहते हैं। अभी तो कुछ कथाएं ऐसी चलती हैं जिसमें फिल्मों के गाने भी चलते हैं, परंतु ये अच्छे श्रोता नहीं है। अच्छे श्रोता चातक की तरह होते हैं। जैसे गोपियों ने कहा था, रचना हमारी चारू चातक की बनी है उद्धव, पीपी की बिहाई अब रटे ही रटे नहीं। उद्धव जी जब ब्रज में गए थे तब गोपियों ने यही कहा है, उद्धव उद्धव आपके इस ज्ञान की बोरी को लेकर कहीं फेंक दो। उद्धव जी तो ज्ञान को लेकर गए थे, क्योंकि विष्णुनाम प्रवरो मंत्री कृष्णस्य दयित सखा शिष्य बृहस्पति साक्षात उद्धव बुद्धि सत्तम। बृहस्पति ने साक्षात प्रकट रूप से डायरेक्ट उनको शिक्षा प्रदान की थी। आजकल के लंदन रिटर्न होते हैं, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ते हैं, फॉरेन रिटर्न होते हैं। उद्धव जी हेवन रिटर्न थे, स्वर्ग से शिक्षा लेकर आए थे। थोड़ा सा ज्ञान का अभिमान हो चुका था, हम भी कुछ ज्ञानी हैं, स्वर्ग से ज्ञान लेकर आए हैं। भगवान ने एक तीर से दो निशान कर दिया, उद्धव की बुद्धि भी ठिकाने पर आ जाए और ब्रज वाले गोपियों को, प्रेमी भक्तों को मेरा समाचार भी मिल जाए। भगवान कृष्ण ने उद्धव जी को भेजा, उद्धव ब्रज में गए। ये तो बड़ा करुण दृश्य है। आचार्यों ने, कवियों ने, भक्तों ने बहुत गाया भी है, इनका वर्णन भी विस्तार से किया है। हमारी कोई योग्यता नहीं है, क्योंकि हमारा हृदय इतना पवित्र नहीं है कि हम आपको ये सब सुना सकें। परंतु जब उद्धव जी ब्रज में गोपियों को मिले, तब गोपियां कहती हैं, कीजे ज्ञान बानु को प्रकाश गिरी श्रृंग नीपे, ब्रज में तिहारी कला नैको ही खटे नहीं, रचना हमारी चारु चात की बनी है उद्धव, पीपी की बिहाई अब रटे ही रटे नहीं। उद्धव जी समझा रहे थे कि हे गोपियों, आप क्यों रो रही हो? गोपियों ने कहा, हम कृष्ण के विरह में रो रही हैं। उद्धव जी ने कहा, जिस कृष्ण के विरह में रो रही हो वह कृष्ण तुम्हारे हृदय में परमात्मा के रूप में बैठा है।
महाराज जी कहते हैं, गोपियों ने पूछा उद्धव जी वो खाता क्या है? बोले वो कुछ नहीं खाता है, हमारा कृष्ण तो माखन खाता था, ये तेरा परमात्मा खाता है। अच्छा उद्धव ये बताओ वो पहनता क्या है? उद्धव जी ने कहा तो पहनता भी कुछ नहीं है। अच्छा वो बजाता क्या है? उनके पास कोई इंस्ट्रूमेंट बंसुरी थी? वो भी नहीं है। उद्धव ये तेरे भूत जैसे परमात्मा को हमें नहीं चाहिए है? हमें तो कृष्ण चाहिए है। उद्धव जी मना रहे थे कि कृष्ण दूर नहीं, परमात्मा तुम्हारे हृदय में बैठे हैं, जरा अपना मन वहां लगा दो। सूरदास जी ने बहुत सुंदर पद लिखा, उद्धव उद्धव मन नहीं मन न भये दस बीस। उद्धव तुम्हारी बात हम स्वीकार कर लेती और हम हमारा मन उस परमात्मा में लगा देती, लेकिन हम लाचार हैं, परवश हैं कि भगवान ने हमें एक ही मन दिया है। यदि दस बीस मन दिया होता तो हमारा मन तुम जहाँ कहते हो लगा देती, परंतु एक मन मिला है और वह भी हम कृष्ण को दे चुकी हैं। इसलिए उद्धव तुम ये ज्ञान की बोरी कहीं ले जाकर फेंक दो, क्योंकि हमारी जो रचना है चातक पक्षी की तरह बन चुकी है, अब इसे कृष्ण के अलावा और कुछ नहीं चाहिए। खैर मुझे चातक पक्षी से वो स्मरण आ गया, परंतु भक्तों श्रोताओं का ये प्रकार है, चातक की तरह मात्र कृष्ण को ही श्रवण करते हैं, कृष्ण कथा ही चाहे। और जो अच्छे श्रोता होते हैं उनमें भी एक कोटि है दूसरी, हंस। जैसे हंस होता है उसे पानी और दूध मिलाकर दे दो तो हंस दूध दूध पी जाता है, पानी छोड़ देता है। हमारे घर पर जब दूध वाला आता है तो मैं यही कहता हूँ, तेरा दूध हंस ही पी सकता है, है? मनुष्य तो पी नहीं सकता है पानी वाला दूध। तो हंस मान सरोवर के हंस की तरह अवगाहन करना चाहिए। कभी कभी कथाओं में कलयुग की बुद्धि चमड़े की जीवा होने के कारण फिसल जाती है, है? कभी कभी कथा व्यास से भी गलती हो जाती है, है? क्योंकि पूर्ण तो एकमात्र भगवान है, बाकी सब तो अपूर्ण अधूरे हैं। तो उस समय ही कथा वक्ता के जो वक्तव्य हैं उनके दोष को छोड़कर हंस की तरह पानी को छोड़कर जो सार ग्रहण करे उसे श्रेष्ठ श्रोता कहा जाता है। जो दोष को छोड़ देता है और गुण को ग्रहण कर लेता है उसे परम हंस कहा जाता है। तो ऐसे श्रोता बनना चाहिए। तीसरी कोटि है शूक।
शुक माने तोता। आप तोते को कुछ रटा दीजिए, बस वो बोलता ही रहता है। तो इसी प्रकार कुछ श्रोता ऐसे होते हैं जो भागवत सुनते हैं, जैसे ये लोग लिख रहे हैं, देखिए अधीरा माता जी सुबह से घसीट रहे हैं, बहुत लिख रहे हैं, हैं? बहुत अच्छा है। ये शुक श्रोता है, है? शुक श्रोता कैसे होते हैं? भागवत सुनते हैं और सुनकर फिर समाज में बोलते हैं, तोते की तरह। तोते के कान में आप राम बोल दो तो वो राम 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 बोलता रहेगा। ऐसे कुछ लोग भागवत को सुनते हैं और सुनकर फिर बोलते रहते हैं। प्रभुपाद जी को ऐसे श्रोता पसंद है, कृष्ण को भी पसंद है। ये इदम परमम गुह्यम मद भक्तेषु विधास्यति। और ये तीन कोटि के श्रोता यदि नहीं बनना है तो उसमें भी एक श्रोता है, वो है मीन श्रोता। जैसे मछली अपनी आंख बंद नहीं करती है, कुछ श्रोता इतने ध्यान से कथा सुनते हैं कि अपनी आंख बंद नहीं होने देते हैं। मीन श्रोता। खैर ये चारों में से एक श्रोता बन जाना चाहिए, या तो चातक बनिए, हंस बनिए, शुक बनिए या मीन बनिए। ये अच्छे श्रोता की परंपरा है। यह है अव्वल नंबर के श्रोता, फर्स्ट कोटि के श्रोता। अच्छा, सेकंड क्लास के श्रोता कैसे होते हैं? शरियोता। शरियोता जानते हैं? सुपारी काटने के लिए सरियोता कहते हैं ना, क्या कहते हैं? सरोता। सरोता सरोता होता है जिसे सुपारी काटी जाती है। ये दूसरे प्रकार के श्रोता काटने का काम करते हैं, बस वक्ता की युक्ति को काटने का काम करते हैं। आते ही इसके लिए हैं कि ये गलती कितना कर रहा है। जरा जाकर मुंबई से आया है, देखते हैं कैसी कितनी गलती करता है। हम तो पहले से ही बोल चुके हैं कि गलती ही है यहाँ, आपको तो गुण ही लेना है, है? परंतु कुछ लोग बस काटने का काम। तो ये दूसरी प्रकार के श्रोता है। इसको सुखदेव जी ने ऊंट कहा है, कैमल। ये श्रोता ऊंट की तरह होते हैं। ऊंट जानते हैं, रेगिस्तान में होता है। पिछले दिन मैं अफ्रीका गया था तो वहाँ इजिप्ट में ऊंट पर बैठा था, तो हमने देखा हमारी आंखों से वहाँ रेगिस्तान में आ, बहुत ज़्यादा वनस्पति नहीं होती है और जो वृक्ष होते हैं उसमें बहुत कांटे होते हैं, क्योंकि वहाँ जल नहीं है, पानी नहीं है। इसलिए ऊंट जो होते हैं वो वृक्ष के पत्ते खाते हैं, और जब ऊंट उस वृक्ष के पत्ते को खाता है तो उसे बहुत मीठा लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। वास्तव में देखा जाए तो उस पत्ते में कोई टेस्ट नहीं है। होता क्या है, पत्ते के साथ कुछ कांटे हैं और वो पत्ते के साथ कांटे ऊंट के मुख में चले जाते हैं और कांटे मुख को छील देते हैं और उस मुख से खून निकलता है, और पत्ते के साथ खून जब अंदर जाता है तो उसे लगता है पत्ते कितने मीठे हैं।
लेकिन उस ऊंट को पता नहीं कि मैं खुद मेरा ही खून पी रहा हूं। वैसे जो लोग सरयोता है वो कथा में आकर दूसरों को की युक्ति को काटने का काम करते हैं, वे ऊंट जैसे हैं, अपना खून स्वयं पी रहे हैं, अर्थात अपना पतन वे स्वयं कर रहे हैं। तो ऐसे इस परंपरा के श्रोता नहीं बनना चाहिए। यह है सेकंड क्लास के श्रोता। और थर्ड क्लास के श्रोता जिसको कहते हैं सोता। बस लगता है सोने के लिए ही इनका जन्म हुआ है, है? हमारे सार्वभौम प्रभु है ना, बहुत हंसाते हैं, बोले मैं दो मंत्र जानता हूँ, एक ऐसा मंत्र जिससे एक सेकंड में सबको सुला दूं। बोले वो मंत्र क्या है? ओम नमो भगवते वासुदेवाय। यहाँ कथा चालू, वहाँ लोगों का सोना चालू। बोले और एक ऐसा मंत्र है जिसे कितना भी गहरी नींद में सोया हूं उसको जगा सकता हूं। बोले वो कौन सा मंत्र? <laughs> सब लोग जानते हैं, महाप्रसादे गोविंदे। <laughs> देख लो कुछ लोग जग गए हैं। नहीं नहीं बैठिए बैठिए, अभी प्रवचन चालू है, है? महाप्रसादे गोविंदे है? तो इस प्रकार सोता, कथा में आकर सोता नहीं बनना चाहिए, है? इतना भागवत कथा रूपी दिव्य मणि यदि हम सोते रहे तो इसको ये इसका लाभ हम प्राप्त नहीं कर पाएंगे। इसलिए चैतन्य महाप्रभु, ठाकुर भक्तिविनोद कहते हैं कि चैतन्य महाप्रभु का जन्म ही इसलिए हुआ। और क्या किया चैतन्य महाप्रभु ने? जीव जागो जीव जागो गोरा चांद बोले,
जीव जागो जीव जागो गोरा चांद बोले।
जागो जागो जागो, जीव जागो जीव जागो गोरा चांद बोले,
जीव जागो जीव जागो गोरा चांद बोले।
कत निद्रा जाओ रे माया पिशाचीर खोले।
कत निद्रा जाओ रे माया पिशाचरी खोले।
माया। चैतन्य महाप्रभु कहते हैं हे जीव जागो, जगा रहे हैं, है?
कत निद्रा जाओ माया पिशाचिर कोल। महाप्रभु का कहना है कि हम लोग जब रात को सोते हैं, सोना बहुत अच्छा लगता है, और वो भी ये ठंड में है? जैसी सुबह होती है उतना नींद और बढ़ती है, है? और उसमें भी अच्छा कंबल मिल जाए, अच्छा गद्दा मिल जाए। चैतन्य महाप्रभु कहते हैं कि मानो आज का आदमी अपनी पत्नी की गोद में मस्तक रखकर सो रहा है और पत्नी हल्के हाथों से उन, उनका मस्तक सहला रही है, सोने में कितना आनंद है। वैसे लोग आनंद ले रहे हैं, लेकिन यदि उस आदमी की आंख खुल जाए और पता चले ये पत्नी नहीं, ये तो राक्षसी है, तो पिशाची है, आदमी सो पाएगा? नहीं सो पाएगा। महाप्रभु कहते हैं कि जब तक हम सोते हैं माया रूपी पिशाची की गोद में मस्तक रखकर सोते हैं। कैसे सो रहे हो, आपको नींद कैसे आ रही है? अतः हे जीव जागो, जगा रहे हैं चैतन्य महाप्रभु। तो जागना चाहिए है। और उसमें भी भागवत कथा होती है, प्रवचन चलता है, नींद तभी आती है। वैसे फ्रेश होते हैं, लेकिन कथा शुरू हुई तो तुरंत नींद हो जाती। किसी आचार्य ने कहा बात भी सही है, क्योंकि ये निद्रा जानते हैं कुंभकर्ण की पत्नी है। कुंभकर्ण जानते हैं छह महीने तक सोता था और छह महीने के बाद भी जगता नहीं था, जगाया जाता था। ढोल नगाड़े पखावज शहनाई तुरहुई, ये बड़े बड़े बाजे लेकर उनके कान के पास जाते थे। कई टन मांस मदिरा जब उनके सामने रखा जाता था, जगता था और जागकर खा पी कर फिर से सो जाता था। भगवान श्री रामचंद्र ने जब कुंभकर्ण का वध किया तब उनकी पत्नी निद्रा देवी भगवान राम के पास आई और भगवान राम को कहने लगी, आपने मेरे पति को मार दिया, कोई बात नहीं, बस आप मेरे एक प्रश्न का जवाब दे दीजिए। क्या प्रश्न है आपका? बोले आपके भक्त आपकी प्राप्ति कैसे कर सकते हैं? भगवान को लगा इसको भी भक्ति करनी होगी, तो भगवान ने तो बता दिया कि जो लोग मेरी कथा सुनते हैं उनको मेरी प्राप्ति हो जाती है। कुंभकर्ण की पत्नी निद्रा देवी ने कहा ठीक है, तो अब मुझे समझ में आ गया, आपके भक्त आपकी कथा सुनकर आपके धाम की प्राप्ति करते हैं ना, मैं किसी को आपके धाम में जाने नहीं दूंगी, क्योंकि जब आपके भक्त आपकी कथा सुनने बैठेंगे मैं उनके मस्तक पर जाकर बैठ जाऊंगी। निद्रा देवी, इसलिए ये तो आएगी, ये आएगी।
भगवान ने कह दिया कोई बात नहीं, तुम हमारे भक्त, जब कथा शुरू हो तब हमारे भक्त के मस्तक पर आकर बैठ जाना, लेकिन मैं भी मेरे भक्तों को वरदान देता हूँ कि जब उनको निद्रा आएगी और मेरे मेरा भक्त मेरा नाम लेगा तो तुमको वह स्थान छोड़ना पड़ेगा। इसलिए जब नींद आती है तो भगवान का नाम ले लेना चाहिए। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
ओ हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
जय हो गौरांगो। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
ओ हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
ओ हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम Ram Ram Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama Ram Ram Hare Hare.
हाँ, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama Ram Ram Hare Hare.
हाँ, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Shri Krishna Chandra भगवान की
जय।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा
कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
तो इस प्रकार जो भगवान का नाम लेता है वो इस दोष से मुक्त हो जाता है। अब क्योंकि निद्रा की बात आ ही गई है तो एक वक्ता ने बहुत सुंदर बात बताई, पढ़ा तो नहीं है लेकिन सुना है, सुनने में बहुत अच्छा लगा इसलिए आपके बीच में रख रहा हूँ। एक वक्ता बहुत सुंदर बात बताए, बोले भागवत कथा में जो सोता है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, सोने वाला खूब सो। भागवत कथा में जो सोता है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसके बाजू वाला नरक में जाता है। ये तो प्रॉब्लम हो गया। <laughs> इसलिए आपकी बाजू में जो दो श्रोता बैठे हैं जरा उनका ध्यान रखिएगा। आप कितना भी ध्यान से सुनो लेकिन बाजू वाला सो रहा है तो आपको है?
<laughs> कहीं ऐसा ना हो जाए। अरे एक बार एक संत बता रहे थे, वो भी बड़ा अच्छा लगा। बोले कुछ लोगों की कथा में तो लोग सोते ही रहते हैं। एक बार एक कथाकार की मृत्यु हो गई, मरने के बाद वैकुंठ में गए। बहुत भगवान की कथा कहे थे, मन लग गया था भगवान। एक कवि की कल्पना है, लेकिन सुनने में बहुत अच्छा लगता है। तो गए वैकुंठ में, तो वैकुंठ में गए, भगवान के द्वारपाल जय विजय ने उनको वेटिंग में बिठा दिया। बोले आप बैठो थोड़ी देर के बाद। तो उसको लगा ये वैकुंठ की सिस्टम होगी, बाहर वेट वेट, वेटिंग में बिठाते होंगे और फिर अंदर लेते होंगे, तो वो तो बैठ गए। लेकिन कुछ देर के बाद हमारे यू पी के एस टी बस का ड्राइवर आया भगवान के धाम में, खाकी वर्दी में था। जैसे आया जय विजय ने उनको अंदर भेज दिया, जाओ आप जाओ अंदर। तो जो कथा व्यास थे वो खड़े हो गए, बोले मैं कितनी कथा कर दिया, एक हजार कथा बांच दिया, लोगों को कथा सुना दिया, आपको मुझे पहले अंदर लेना चाहिए, आपने उस बस के ड्राइवर को अंदर ले लिया, ये ठीक नहीं है, उसको आपने क्यों अंदर लिया, मुझे क्यों बाहर बिठाया वेटिंग में। जय विजय ने कहा आप सुनिए उसको क्यों अंदर लिया। देखिए महाराज, आप जब कथा करते थे ना तो आपके सभी श्रोता सोते रहते थे। यहाँ आपकी कथा शुरू होती थी, वहाँ आपके श्रोताओं की नींद चालू होती थी। और ये रहा ड्राइवर बस का, किसी को सोने ही नहीं देता था। और इस ड्राइवर के यात्री यदि सो भी जाते थे, पैसेंजर यदि सो जाते थे, तो ऐसी ब्रेक मारता था, सोने वाले जग जाते थे, हाय राम हाय राम करते करते भगवान का नाम लेते थे। तो आप थे कि सबको सुलाते रहते थे, और ये था कि सोते हुए को जगाता रहता था। इसलिए उनका कंफर्म हो गया आप अभी वेटिंग में हैं। तो आप लोगों को निवेदन, कहीं हमारा वेटिंग न लग जाए। <laughs> खैर, कथा यदि ध्यान से सुनी जाए तो निद्रा नहीं आती है, लेकिन ध्यान से सुनना चाहिए। वही श्रोता वास्तविक श्रोता है जो कथा को सुनकर अपने हृदय में उतारता है। कुछ लोग तो अपने कान को बिल्कुल हाईवे एक्सप्रेस बना देते हैं, यहाँ से कथा गई, यहाँ से बाहर है। एक ऐसी कथा आती है, एक कलाकार ने वशिष्ठ जी की मूर्ति बनाई, दो मूर्ति बनाई, शोरूम में रखी गई। एक मूर्ति का भाव पाँच सौ रुपया और दूसरी मूर्ति का भाव पाँच लाख रुपया।
अब लोग आते गए, देखने गए, तो दोनों मूर्ति एक समान थी, कोई अंतर नहीं था। तो सबके मुख में एक ही जिज्ञासा कि इसका पांच सौ रुपया, इसका पांच लाख रुपया, क्या अंतर है दोनों मूर्तियों में? बहुत बड़ा प्रश्न हुआ। एक साधु वहां से निकले, उनको पूछा गया कि दोनों वशिष्ठ जी की मूर्ति, एक का पांच सौ, एक का पांच लाख, आप कुछ जानते हो इसमें कौन सी बड़ी बात है? सही बात है, इसका पांच लाख है, इसकी वैल्यू ज्यादा है, इसकी वैल्यू कम है, क्यों? बोले एक काम करो, दो रस्सी लेकर आओ। बोले मूर्ति से और रस्सी से क्या लेना देना, आप लेकर तो आओ। तो एक रस्सी जो पांच सौ रुपये वाली मूर्ति थी उनके कान में डाली तो एक फुट गई, यहां से बाहर निकल गई। और दूसरी मूर्ति थी दस फुट रस्सी डाल दी, लेकिन यहां से नहीं निकली, वो रस्सी अंदर चली गई। जिसके कान एक बाजू से कथा जाती है और दूसरी बाजू से निकल जाती है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। लेकिन जो अपने कानों से कथा सुनते हैं और उसे अंदर हृदय में उतारते हैं, उनका भाव तो पांच लाख का होता है, वह तो अमूल्य होता है। तो ये है श्रोताओं की परंपरा। आप सब श्रोता अच्छे ही हैं, क्योंकि भागवत में ये बात आ गई, इसलिए हम आपके बीच में रखें। तो इस प्रकार भागवत महात्म्य, भागवत के श्रोता वक्ता की परंपरा, भागवत का स्वरूप बताते हुए अब हम भागवत के प्रथम स्कंद की ओर अग्रसर होंगे। श्री वेदव्यास मुनि श्रीमद् भागवत प्रारंभ करते हैं। श्रीमद् भागवत प्रथम स्कंद, प्रथम अध्याय, प्रथम श्लोक। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ॐ नमो भगवते वासुदेवाय।
जन्मादस्य यतो न्व आदितरत चार्थेषु भिज्ञस्वराट् तेने ब्रह्महृदाय आदिकवये मुह्यन्ति यः सूरय तेजो वारिमृदां यथा विनिमयो यत्र त्रिसर्गो मृषा धाम्ना स्वेन सदा निरस्तकुहकं सत्यं परं धीमहि, सत्यं परं धीमहि।
श्रीमद् भागवत का यह प्रथम श्लोक, श्रीमद् भागवत का यह प्रथम श्लोक भागवत में प्रवेश करने के लिए द्वार के समान है। यदि भागवत का यह प्रथम श्लोक समझ में आ गया, श्लोक समझ में आ गया, स्वागत। भागवत का यदि यह प्रथम श्लोक समझ में आ गया तो निश्चित रूप से भागवत समझ में आ गया। और भागवत का यदि यह प्रथम श्लोक समझ में नहीं आया तो भागवत अधूरा है, भागवत समझ में नहीं आएगा। क्योंकि वेदव्यास मुनि भागवत के प्रथम तीन श्लोक में भगवान को मंगलाचरण कर रहे हैं और वेदव्यास मुनि भागवत की इस प्रथम श्लोक में भगवान के स्वरूप लक्षण और तटस्थ लक्षण का वर्णन कर रहे हैं। भागवत के जो प्रतिपाद्य विषय है, साक्षात ब्रजेंद्र नंदन श्याम सुंदर कृष्ण, उस कृष्ण के स्वरूप लक्षण और तटस्थ लक्षण इस श्लोक में बताए गए हैं। भागवत में प्रवेश करने के लिए यह द्वार स्वरूप है। श्रील प्रभुपाद जी ने इन पर बहुत बड़ा परपोर्ट लिखा है। अनेकों आचार्यों ने पृष्ठ भर भर के इन श्लोक के ऊपर लिखा है। दिव्य श्लोक है। समय अभाव में यथामति, जितना समय है मति है, श्रवण करेंगे। वेद व्यास जी प्रारंभ में कहते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम शब्द बड़ा पवित्र शब्द है। भागवत का यह प्रथम शब्द है ओम। भगवान के मुख से निकला हुआ यह प्रथम शब्द है ओम। ब्रह्म के मुख से निकला है, इसलिए इसे शब्द ब्रह्म भी कहा जाता है। पवित्र है। नमो भगवते वासुदेवाय का अर्थ है वसुदेव नंदन वासुदेव भगवान श्री कृष्ण को नमस्कार। और भागवत के इस श्लोक के अंत में वेदव्यास मुनि कहते हैं, सत्यम परम धीमहि। यह शब्द गायत्री मंत्र में भी है, सत्यम परम धीमहि। वेदव्यास जी कहते हैं हम परम सत्य का ध्यान करते हैं, बहुवचन में कहते हैं। भागवत के प्रारंभ में वेदव्यास मुनि परम सत्य का ध्यान कर रहे हैं। तो मानो पूछा जाए ये परम सत्य है कौन? कई आचार्यगण ऐसा कहते हैं, कई कथावाचक ऐसा कहते हैं कि भाई आप अपने मन में जिनको परम सत्य मानते हो उनको मानकर प्रणाम करो, परंतु ऐसी बात नहीं है। जब कुछ लोग ऐसा बोलते हैं तो लोग उनकी वाह वाह करते हैं, इनकी कितनी दीर्घ बुद्धि है, कितनी विशाल बुद्धि है, परंतु ऐसा नहीं है। वेद व्यास जी बड़ा क्लियर कह रहे हैं। यदि थोड़ी सी श्लोक पर दृष्टि रखी जाए, तो वेद व्यास जी सर्वप्रथम कहते हैं ओम नमो भगवते वासुदेवाय। वसुदेव नंदन वासुदेव ही परम सत्य है और उस परम सत्य वासुदेव कृष्ण का हम ध्यान करते हैं। और उसके स्वरूप लक्षण और तटस्थ लक्षण क्या है, वेदव्यास जी श्लोक में प्रारंभ करते हैं। जन्माध से यतोन्व आदितरत चार्थेषु भिज्ञ स्वराट तेने ब्रह्महृदाय आदि कवये मुह्यन्ति य सूरय। वेदव्यास मुनि कहते हैं कि परम सत्य वो है जो जन्म आदि यस्य, जो इस संसार का, इस ब्रह्मांड को जन्म देते हैं, अर्थात जो इस सृष्टि का सर्जन करते हैं, इस सृष्टि का पालन करते हैं और इस सृष्टि का जो प्रलय करते हैं, वही परम सत्य है और उन्हीं का मैं ध्यान करता हूं, उनका हम ध्यान करते हैं। और आगे बताते हैं जन्माद्यस्य यतोन्व आदि तरत चार्थेषु अभिज्ञ। और कहते हैं सृष्टि का सर्जन करने के बाद भगवान श्री कृष्ण इस सृष्टि में रहने वाले सभी जीवों के प्रति अभिज्ञ है, जानकार है, जानते हैं। ये भगवान की भगवत्ता है, ये भगवान के लक्षण है। लक्ष्यते अनेन इति लक्षण, ऐसी वस्तु, ऐसा गुण जिससे किसी विषय वस्तु का पूर्ण रूप से परिचय हो जाए। तो भगवान का परिचय दे रहे हैं कि उन भगवान का मैं ध्यान, हम ध्यान करते हैं जो इस सृष्टि का सर्जन, पालन और प्रलय करते हैं। और सर्जन करने के बाद भी इस सृष्टि में जितने भी जीव हैं उन सभी जीवों के बारे में अभिज्ञ हैं, जानकार हैं, जानते हैं। अब इस सृष्टि में जीव कितने हैं इनको गिन पाना असंभव। तीर्थराज प्रयाग में दशाश्वमेध घाट पर अपने प्रिय भक्त को उपदेश देते हुए चैतन्य महाप्रभु कहते हैं, एत ब्रह्मांडे भरी अनंत जीवगण, एत ब्रह्मांडे भरी अनंत जीवगण, चौरासी लक्ष ते योनि कर ये भ्रमण।
एत ब्रह्मांड भरी अनंत जीवगण, इस ब्रह्मांड में अनंत जीव है। चैतन्य महाप्रभु ने बड़ा सुंदर विश्लेषण किया, स्थलचर, नभचर और जलचर, और कुल मिलाकर चौरासी लाख योनि है और एक एक योनि में करोड़ों करोड़ों जीव है। उन सभी जीवों के बारे में भगवान पूर्ण रूप से अभिज्ञ है, जानकार है। सृष्टि करना ये बड़ी चीज है, लेकिन उससे भी बड़ी चीज क्या है, ये जो सृष्टि किए हैं उसके विषय में पूर्ण रूप से जानकारी होना है। हम लोग कभी कभी बच्चे पैदा कर देते हैं, बच्चे उत्पन्न कर देते हैं, ये भी एक सृष्टि ही है, है ना, ये भी सृष्टि का एक हिस्सा है। तो हम लोग अभिमान में आ जाते हैं कि ये हमारा बच्चा है, हमने बच्चा उत्पन्न किया, लेकिन हमारा बच्चा कैसा है, कहाँ है, कहाँ जाकर वो क्या करता है, वो हमारा एक है, लेकिन फिर भी उनके विषय में उनका पिता पूर्ण रूप से जानता नहीं है। जब एक दो बेटे के बारे में एक बाप नहीं जान सकता है, तो हम भगवान होने का दावा कैसे कर सकते हैं? भगवान तो वो है जो करोड़ों करोड़ों जीवों को जन्म देकर भी सबके विषय में अभिज्ञ है। कौन जीव क्या किया, क्या कर रहा है और मन में क्या प्लान बना रहा है, है? नीचे बैठकर मन में वक्ता को कितनी गाली दे रहे हैं, है? वक्ता जाने या न जाने, भगवान जानते हैं <laughs> कि ये कब बंद करेगा, प्रसाद का समय हो रहा है। <laughs> अभिज्ञ है, हम चाहे जाने या न जाने, परंतु भगवान पूर्ण रूप से जानते हैं। इसी को तो भगवान कहते हैं, अभिज्ञ है। भक्तों, हम तो हमारे शरीर के बारे में भी पूर्ण रूप से नहीं जान सकते हैं। हमारा शरीर है जिनके साथ हम रात दिन रहते हैं, इस शरीर के विषय में भी थोड़ी सी बीमारी आ जाती है, डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर हाथ देखता है, स्टेथोस्कोप रखता है। डॉक्टर भी नहीं जानते, वो भी एक्सपेरिमेंट करते हैं। यहाँ कोई डॉक्टर होगा तो क्षमा कीजिएगा, लेकिन डॉक्टर भी एक्सपेरिमेंट ही करते हैं, है? हम जाते हैं डॉक्टर के पास, डॉक्टर थोड़ा देख लेते हैं आगे पीछे और एक दवाई दे देते हैं और उसको लिख लेते हैं, कहते हैं दो तीन दिन के बाद आना। फिर से जाते हैं और कहते हैं डॉक्टर साहब अभी भी सर्दी ख़त्म नहीं हुई, तो वो दवाई कैंसिल करके दूसरी देते हैं। वैसे दो तीन बार बदलते रहते हैं, एक दवाई फिट हो जाती है उसको ठीक कर देते हैं, फिर दोबारा जब वो आता है वो डायरी निकालते हैं और पिछली बार जिस दवाई से ठीक हुआ वो दे देते हैं, फिर रेगुलर कस्टमर बन जाता है। तो इस प्रकार से चल रहा है पूरी दुनिया।
तो अभिज्ञ, हम सब लोग अनभिज्ञ हैं, भगवान सभी जीवों के बारे में अभिज्ञ है, सब जानते हैं। गीता में भी कृष्ण कहते हैं ना, हे अर्जुन, वेदाहम समतीतानि वर्तमानानि च अर्जुन भविष्याणि च भूतानि माम तो वेद न कश्चन। अर्जुन, मैं एक हूं और एक होकर इस दुनिया में रहने वाले सभी जीवों के विषय में जानता हूं, लेकिन अर्जुन दुख की बात यह है, मैं एक होकर भी सब के बारे में जानता हूं, लेकिन दुख की बात यह है कि सब लोग मिलकर भी मुझे एक कृष्ण के बारे में नहीं जान सकते हैं, हैं? सब लोग मिलकर मुझे कृष्ण के बारे में, क्योंकि ये तो अनंत है, जिसका कोई अंत ही नहीं है, है? तो इस प्रकार भगवान अभिज्ञ है। इतना ही नहीं, वेदव्यास मुनि कहते हैं स्वराट। इसके साथ साथ भगवान स्वराट माने स्वतंत्र है। परम स्वतंत्र न सिर पर कोई, जिसके मस्तक पर कोई नहीं, स्वतंत्र है। भक्तों, हम लोग परतंत्र हैं, हम सब लोग अनेकों बंधन में बंधे हैं। भले हम लोग स्वातंत्र दिन बड़े जोर शोर से मना लेते हैं, गर्व से कहो हम आज़ाद हैं, इंडिपेंडेंस डे मनाते हैं, परंतु वास्तव में देखा जाए तो हम सब लोग बंधे हुए हैं। ये आत्मा मन, बुद्धि और अहंकार के बंधन में बंधा हुआ है। उसके ऊपर पंच महाभूत, ये शरीर का बंधन है आत्मा के ऊपर। और उससे आगे चले तो काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य का बंधन। गिनिए कितने बंधन हैं। और हम कहते हैं कि हम स्वतंत्र हैं, इंडिपेंडेंस हैं, स्वतंत्र नहीं है। और आगे बढ़िए तो जन्म का बंधन, बारंबार जन्म लेना पड़ता है। श्रीपाद शंकराचार्य ने कहा ना, भज गोविंदम पुनरपि जन्मम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम। बार बार जन्म लेना, रोग आना, रोग भी एक बंधन है, बुढ़ापा भी एक बंधन है। कौन बूढ़ा होना चाहता है? दुनिया में तो गाते हैं, आशिक को तो अल्लाह न दिखाए बुढ़ापा। जो इस शरीर का आशिक है, जो इस संसार में फंसा हुआ है, उसको भगवान बुढ़ापा न दिखाए, क्योंकि जब बुढ़ापा आएगी तब ये शरीर पहले तो दृष्टि नश्यते, पहले तो ये शरीर कुरूप हो जाएगा। रात दिन जिसको संवारते हैं, सजाते हैं, पहले तो शरीर दिखने लायक नहीं रहता है।
आंखें दिख काम देखना बंद कर देती है, कान सुनना, बर्ध तेज बधिरता दशनम विहीनम, ये दांत एक एक करके गिर जाते हैं। मुखम च लालायते। तो इस प्रकार बुढ़ापा का बंधन और सबसे बड़ा मृत्यु का बंधन है। तो भक्तों एक के बाद एक बंधन, जीते जी पत्नी का बंधन कितना बड़ा बंधन है। आदमी सुबह से घर से निकलता है, वृंदावन की तो ये बात ही नहीं है, हम तो शहरों की बात करें, दिल्ली मुंबई है। सुबह घर से निकल जाते हैं, शाम को घर पर आते हैं। वह आदमी जानता है घर जाकर मगजमारी शुरू होगी है। सारा दुख उसी घर में है। शांति से ऑफिस में बैठकर काम किया, उसे वो जानता है कि घर पे जाऊंगा तो पत्नी डिमांड करेगी, बच्चे डिमांड करेंगे, ये लेकर आए वो लेकर आए, लेकिन बंधन कितना कड़ा है कि रात को उसी घर पर वापस आता है। जानता है कि यहाँ आग है, यहाँ दुख है। ये बंधन, पत्नी का बंधन, पुत्र का बंधन, माता पिता का बंधन, समाज का बंधन, देश का बंधन, ये सब बंधन। और भक्तों और कोई बंधन हो या ना हो, प्रकृति के तीन गुणों का बंधन तो सबको है। कृष्ण गीता में कहते हैं, प्रकृति क्रियमाणानि गुणे कर्माणि सर्वश अहंकार विमुढ़ात्मा कर्ता अहम इति मन्यते। सब लोग प्रकृति के गुणों के सत्व रजस तमस के बंधन में हैं, और यदि कोई ऐसा मानता है कि मुझे कोई बंधन नहीं है तो सबसे बड़ा मूढ़ है, मूर्ख है, वह अहंकारी है। सब लोग बंधन में। तो भक्तों संसार का यह जीव बंधन में है, लेकिन भगवान स्वतंत्र है। इसलिए कहते हैं, जन्माधस्य यतो न्व आदितरत चार्थेषु विज्ञ स्वरा स्वराट तेने ब्रह्म हृदाय आदि कवये मुह्यन्ति यत् सूरय। और भगवान की विशेषता क्या है? तेने ब्रह्म हृदय आदि कविये, ये वही भगवान है जिन्होंने सृष्टि के प्रथम जीव ब्रह्मा को समस्त वेदों का ज्ञान प्रदान किया, और ऐसे प्रदान किया एक ही घड़ी में ब्रह्मा को पूर्ण ज्ञानी बना दिया है। नहीं तो इनका जन्म से नाम था हिरण्यगर्भ, सोने समान कमल से जन्म हुआ था, इसलिए इनका नाम था हिरण्यगर्भ। परंतु इनकी तपस्या से भगवान प्रसन्न हुए और भगवान ने सारे वेदों का ज्ञान, दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाशित ब्रह्मा जी के हृदय में प्रकाशित कर दिया।
और ब्रह्मा जी वेद वेत्ता हो गए, इसलिए उनका नाम हुआ ब्रह्मा। ब्रह्म माने वेद, जिन्होंने वेदों को धारण करके रखा है उसे ब्रह्मा कहा जाता है। तो ऐसे ब्रह्मा जी तेने ब्रह्म हृदय आदि कवये, जिनको थोड़ी भी देर नहीं लगी ब्रह्मा जी को ज्ञान देने में, वेदों का ज्ञान देने में थोड़ी भी देर नहीं, तुरंत दे दिया। पहले तो इन बातों को समझना बड़ा मुश्किल था, लेकिन अभी तो आसानी से समझा जा सकता है। एक कंप्यूटर में कितना भी डेटा हो, पेन ड्राइव डालो, एक सेकंड में यहाँ से वहाँ चला जाता है, है? यहाँ बैठे बैठे आप अमेरिका एक सेकंड में ईमेल कर ईमेल के द्वारा डेटा भेज सकते हो। जब साधारण व्यवस्था ऐसी है, भौतिक जगत की व्यवस्था इतनी तेज है, ये तो भगवान है। और सामने सृष्टि का प्रथम जीव ब्रह्मा, जो परम तपस्वी है, तो ऐसे ब्रह्मा जी को पूर्ण ज्ञान प्रदान किया, जिस ज्ञान से ब्रह्मा जी ने इस गौण सृष्टि का सर्जन किया। इतना ही नहीं, तेजो वारी विदाम यथा विनिमयो यत्र सर्गो मृषा, जिन्होंने इस भौतिक संसार का निर्माण किया और ये जिन्होंने अपनी बहिरंगा शक्ति माया के द्वारा इस भौतिक जगत का निर्माण किया, लेकिन जो माया भगवान की ही बहिरंगा शक्ति है, लेकिन फिर भी भगवान को स्पर्श नहीं करती है। भगवान सदैव जिस बहिरंगा शक्ति माया से मुक्त रहते हैं, ऐसे परम सत्य भगवान कृष्ण को हम प्रणाम करते हैं। वेदव्यास जी इस प्रथम श्लोक में परम सत्य को प्रणाम करते हैं और ये सारी चीज कृष्ण के लिए ही है। भले अन्य लोग ऐसा कहते हैं कि नहीं नहीं, आप जिनको भगवान मानते हो, ये संसार में ऐसा चलता है सब जगह पर, परंतु ऐसा नहीं है। ये ये सारा मंगलाचरण जो है, ये प्रत्येक वस्तु एकमात्र कृष्ण के लिए, क्योंकि कृष्ण ही परम सत्य है। संसार के लोग अपने आप को सत्य माने तो ये मानने से कुछ नहीं होता है। शास्त्र क्या कहता है, है? भक्तों, यहाँ पर वेदव्यास मुनि कृष्ण को परम सत्य कहते हैं और भागवत के दसम स्कंद में जहाँ पर कंस के कारागार में मथुरा में भगवान कृष्ण देवकी के हृदय में है और तैंतीस करोड़ देवी देवता ब्रह्मा शिव जी समेत जब भगवान को गर्भस्थ स्तुति करते हैं, तब वहां पर भी सत्यव्रतम परम त्रिसत्यम एक श्लोक में नौ बार कहते हैं, कृष्ण आप ही सत्य सत्य सत्य, आप ही परम सत्य हो। तो वेदव्यास मुनि कहते हैं कृष्ण परम सत्य है। तैंतीस करोड़ देवी देवता कहते हैं कृष्ण ही परम सत्य है। महाभारत में भी लिखा है सत्य प्रतिष्ठित कृष्ण, कृष्ण सत्य प्रतिष्ठित।
सत्य में कृष्ण है और कृष्ण सत्य में है, अर्थात परम सत्य यदि कोई है तो वो है कृष्ण। और ये सब छोड़िए, आइए कैलाश लोक में शिव जी के पास जाते हैं। शिव जी को पूछा गया, भोलेनाथ आप बताइए परम सत्य कौन? एक बार पार्वती ने पूछा, देखा होगा इस पृथ्वी में कि कुछ बापू और कुछ बाबा अपने आप को सत्य मानते हैं, है? तो पार्वती ने कहा, प्रभु आप ही बताइए, अब ये कंफ्यूजन आप ही दूर कीजिए, इस संसार में सत्य क्या है? तब शिव जी कहते हैं, उमा कहूं अनुभव में अपना, सत्य हरि भजन जगत सब सपना। शिव जी अपनी पत्नी को कहते हैं कि हे उमा, हे पार्वती, मैं मेरे जीवन का अनुभव तुमको सुना रहा हूं। इस संसार में सत मात्र एकमात्र हरि, राम और कृष्ण है, बाकी सब स्वप्न के समान है। बाकी सब आएंगे और जाएंगे, परंतु सत्य यदि कोई है तो वह है कृष्ण। सत्य हरि भजन। तो ऐसे परम सत्य को श्री वेदव्यास मुनि प्रणाम करते हैं, ध्यान करते हैं। ध्यायेम, ये शब्द बहुवचन में है, अर्थात वेदव्यास जी भगवान का ध्यान अकेले नहीं कर रहे हैं, सभी देश और सभी काल के अपने समस्त शिष्यों को अखबार में भरकर साथ में लेकर वेदव्यास मुनि परम सत्य का ध्यान कर रहे हैं। और प्रथम श्लोक मंगलाचरण करने के बाद दूसरे श्लोक में मंगलाचरण करते हैं। भक्तों, ये मंगलाचरण करना अत्यंत आवश्यक है। जब भी कोई कार्य करने जा रहे हैं, उस कार्य की निर्विघ्न संपन्नता के लिए मंगलाचरण करना चाहिए। समाप्ति कामो परमो निर्मत्सराणाम सताम वेद्यम वास्तवमत्र वस्तु शिवदम तापत्रयोन्मूलनम श्रीमद् भागवते महामुनि कृते किं वा परेरीश्वर सद्य ही अवरुद्धते कृतिभिः शुश्रूषुभिः तत्क्षणात्। वेदव्यास मुनि कहते हैं ये भागवत जो है कपट धर्म से मुक्त है। ये भागवत में किसी भी प्रकार का कैतव धर्म नहीं है, कपट नहीं किया गया है। और वास्तविक जानने योग्य वस्तु इस भागवत में बताई गई है। इस भागवत को सुनने वाला व्यक्ति का कल्याण हो जाता है। शिवदम, ये भागवत कल्याण करने वाला ग्रंथ। तापत्रय उन्मूलनम, भागवत सुनने से तीनों ताप जड़ से नष्ट हो जाते हैं।
और अंत में तो हद कर देते हैं वेदव्यास मुनि, कहते हैं भागवत श्रवण करने से भगवान की प्राप्ति होगी, ये तो बहुत दूर की बात है। भागवत सुनने से भगवान मिलेंगे ये तो बहुत लंबी बात है भक्तों। वेदव्यास जी ने तो यहां तक कह दिया कि भागवत सुनने की जरूरत नहीं, जिस दिन से भागवत सुनने की कोई इच्छा कर देता है, है ना। आज चौबीस तारीख है और दो तीन महीने पहले से ही इस कथा की तैयारी चल रही थी। तो दो तीन महीने पहले जिसके मन में आया कि हम चौबीस फरवरी को भागवत सुनेंगे, भागवत सुना नहीं है, मन में मात्र इच्छा प्रकट हुई है कि हम दो महीने के भागवत दो महीने के बाद भागवत सुनेंगे, ऐसी इच्छा होने मात्र से अनंत कोटि ब्रह्मांड के अधिपति भगवान उस भक्त के हृदय में प्रकट हो जाते हैं। सद्य ही अवरुद्ध तेत कृति भी शुश्रूषु भी तत्क्षणात्, और देरी नहीं लगती है, तत्क्षणात् उसी समय उस भागवत सुनने की इच्छा करने वाले भक्त के हृदय में भगवान वैसे ही प्रकट होते हैं और भगवान अपने भक्त को हृदय में बिठा लेते हैं। मई ते और ते मई। भगवान कहते हैं कि मैं उस भक्त के हृदय में बैठ जाता हूं और उस भक्त को मैं मेरे हृदय में बिठा देता हूं। साधव हृदयम मह्यम। और भागवत सुनने वाले भक्तों की रक्षा मैं वैसे करता हूं। कैसे करते हैं? रामायण में लिखा, अससत मम जन्म उर बस कैसे, लोभी हृदय बस ही धन जैसे। जैसे लोभी अपने धन को छुपा कर रखता है, तिजोरी में बंद करके रखता है। हमारे डायमंड मार्केट में बहुत धन को तिजोरी में ऐसा बंद करते हैं, आधे घंटे तक तो ताला खींचते हैं कि खुला तो नहीं है। मैं तो सोचता हूँ यही ताला तोड़ देगा, चोर को तोड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसका माल मालिक ही ताला तोड़ देगा, इतना खींचते हैं आधे घंटे तक। तो एक लोभी जैसे अपने धन की रक्षा करता है, वैसे ही भगवान भागवत सुनने वाले भक्तों की रक्षा करते हैं। तो भक्तों, हमारा बड़ा सौभाग्य है कि श्रील प्रभुपाद जी की कृपा से आज वृंदावन धाम में श्री श्री राधा श्याम सुंदर जी के चरणों में बैठकर bhagwat katha सुनने का अवसर मिला। और ये मेरा सौभाग्य है कि मुझे यहाँ पर bhagwat katha सुनाने का सौभाग्य मिला, और आप लोगों का दुर्भाग्य है कि मेरे जैसे मूर्ख के मुख से आपको सुनने मिल रहा है।
अब जो भी है छः दिन झेलना बाकी है, तो आप सभी भक्तों से निवेदन करते हैं कि छः दिन बारह सत्र बाकी हैं। इन बारह सत्र में अनेकों उत्सव होंगे, अनेकों सिद्धांत उपदेश, अनेकों कथाएं आएगी। तो आप सभी भक्त से निवेदन है, समय से आइए, कथा को सुनिए और अपने जीवन को धन्य बनाइए। हरे कृष्णा हरे कृष्णा हाँ हरे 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 राम। सभी भक्त दो मिनट बैठे रहेंगे। अभी एक छोटी सी अनाउंसमेंट होगी, अनाउंसमेंट के बाद भागवत जी की आरती होगी। आपने आज सुना कि भागवत की आरती करना ये, ये भी एक बहुत बड़ी भक्ति है। तो भागवत जी की पूजा होगी और उसके बाद पेट की पूजा होगी है।
हरे कृष्णा।
यहाँ पर भागवत सुनने के लिए जितने भी भक्त आते हैं, हम व्यास मंच से करबद्ध निवेदन करते हैं कि आप सभी भक्त प्रसाद पाकर ही प्रस्थान कीजिए, क्योंकि हमारी शोभा माता जी की बड़ी इच्छा है कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में भक्त आए, कथा सुने, प्रसाद ग्रहण करें और भक्ति का लाभ लें। हरे कृष्ण।
हरे कृष्ण मंत्र के द्वारा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। अभी मैं उनसे निवेदन करूंगा कि भागवत जी की आरती होगी, आरती होगी तो कृपया आप यहाँ पधारें अपने परिवार के साथ में भागवत जी की आरती कीजिए। और उसके बाद सभी के लिए महाप्रसाद है। आप जाते हुए समय यहाँ से कूपन लेकर के पधारें। मेन गेट के वहां पे प्रभु जी खड़े हैं, वो आपको कूपन देंगे। इसी कूपन से आपको वहां पे प्रसादम पंडाल में आपको प्रवेश दिया जाएगा।
सुख दुख विगलित निगम कल्प फल। परमानंद सुधारसमय कल। ये आरती रस रस निधान की। आरती अति पावन पुराण की। कलिमल मथ त्रिताप निवारिणी। जन्म मृत्युमय भव भय हारिणी सेवक सतत सकल सुखकारिणी तुम हो सति हरि चरित गान की तुम हो आरती अति पावन पुराण की विषय विलास विमोह विकासिनी विमल विलास विवेक विकासिनी भगवत तत्व रहस्य प्रकाशिनी परम ज्योति परमात्म ज्ञान की परम आरती अति पावन पुराण की परमहंस मुनि मन उल्लासिनी रसिक हृदय रस रास विलासिनी भुक्ति मुक्ति रति प्रेम सुधासिनी दया अकिंचन प्रिय सुजान की आरती अति पावन पुराण की आरती। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama. Jai Radha Shyam Sundar Radha Shyam Sundar Radha.